हेलो गाइस, तो मंथली current affairs वाले वीडियो में December मंथ का ये हमारा लास्ट यानी कि फोर्थ वाला पार्ट होगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे इसको स्टार्ट करते हैं। तो हमारा पहला प्रश्न है कि अभी सरकार ने किसानों की सफलता की कहानियों को उजागर करने के लिए किस नाम से एक ई बुकलेट को लॉन्च किया था? तो आंसर होगा पुटिंग फार्मर्स फर्स्ट। ये जो ई बुकलेट है ये 106 पेजेस की है और इसमें तीन कृषि कानूनों सुधारों के लागू होने के बाद अनुबंध खेती से लाभ प्राप्त करने वाले किसानों की सफलता की कहानियों का वर्णन किया गया है। ये बुक इंग्लिश और हिंदी दोनों भाषाओं में रिलीज की गई है। अच्छा, मैंने आपको ये भी बताया था अभी जो किसान आंदोलन चल रहा है तो उसी बीच आ, किसानों ने अपना खुद का अखबार भी लॉन्च किया था जिसका नाम आपसे एग्जाम में हो सकता है पूछ लिया जाए, तो उसका नाम है ट्रॉली टाइम्स। चार पेजेस का वो अखबार है, हिंदी और पंजाबी भाषा में है। और इस ट्रॉली टाइम्स नाम के न्यूज़पेपर को आंदोलन में ही शामिल एक पटकथा लेखक सुरमीत गावी ने शुरू किया है और उसमें फोटोग्राफर है गुरदीप सिंह। फिर अभी किस राज्य सरकार ने ग्रामीण क्षेत्रों के लिए वरासत अभियान शुरू किया? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश की सरकार ने। तो उत्तर प्रदेश की सरकार ने ग्रामीण क्षेत्रों में संपत्ति और भूमि संबंधी विवादों को रोकने के लिए एक विशेष अभियान जिसका नाम है वरासत, इसको शुरू किया है। और राज्य में शुरू किया गया ये अपनी तरह का पहला अभियान है जिसका उद्देश्य सिंपल सा है, ग्रामीण क्षेत्रों में भूमि से संबंधित मुद्दों का समाधान करना। और यह अभियान 15 फरवरी 2021 तक जारी रहेगा। उत्तर प्रदेश की कैपिटल लखनऊ है। योगी आदित्यनाथ यहाँ के मुख्यमंत्री हैं और आनंदीबेन पटेल गवर्नर हैं। फिर अभी यूनेस्को ने किस देश की हॉकर संस्कृति को सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल किया है? तो आंसर होगा सिंगापुर। तो अभी यूनेस्को ने सिंगापुर के स्ट्रीट फूड हॉकर कल्चर को अपनी प्रतिष्ठित मानव की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की प्रतिनिधि सूची यानी कि representative list of the intangible cultural heritage of humanity में शामिल किया है। तो ये जो हॉकर संस्कृति है ये शहरी वातावरण में स्ट्रीट फूड और भोजन के तरीकों की एक लोकप्रिय सिंगापुर शैली है, जहाँ पर क्या होता है खुले एरिया में अलग अलग संस्कृतियों की, जैसे कि चाइनीज हो गया, इंडियन हो गया, मतलब अलग अलग संस्कृतियों के जहाँ पर भोजन बेचे जाते हैं। और सिंगापुर के हॉकर्स अलग अलग प्रकार के व्यंजनों में महारत हासिल करने के लिए जाने जाते हैं। फिर है हाल ही में आई ओ आर ए मंत्रिपरिषद की बीसवीं बैठक कहाँ पे आयोजित की गई? तो आंसर होगा यूनाइटेड अरब अमीरात में। आई ओ आर ए मतलब इंडियन ओशियन रिम एसोसिएशन और इसकी थीम थी promoting a shared destiny and path to prosperity in the Indian Ocean. साथ में आपको बता दूं कि इसी बैठक के दौरान अभी जो फ्रांस है वो भी इंडियन ओशियन रिम एसोसिएशन के तेईसवें सदस्य राज्य के रूप में शामिल हुआ है। आई ओ आर ए का हेडक्वार्टर आपको मिलेगा इबेन मॉरिशस में। डायरेक्टर जनरल नोमुवो नोकवे है।
फिर अभी हाल ही में किस देश में कोलोन बॉक्सिंग वर्ल्ड कप 2020 का आयोजन किया गया? तो आंसर होगा जर्मनी में। ये अभी 20 दिसंबर तक चला था और इसमें भारत ने टोटल 9 मेडल जीते हैं, जिसमें 3 गोल्ड रहे, 2 सिल्वर और 4 ब्रॉन्ज रहे। 3 गोल्ड किन किन ने जीते? तो सिमरजीत कौर ने महिला वर्ग में 60 किलोग्राम कैटेगरी में गोल्ड जीता, अमित पंघाल ने 52 किलोग्राम कैटेगरी में और मनीषा मौन ने महिला वर्ग में 57 किलोग्राम कैटेगरी में गोल्ड जीता। अच्छा देखो, बॉक्सिंग की बात चल रही है तो बताओ इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? लॉजेन स्विट्जरलैंड में है। और अभी आपको याद होगा बॉक्सिंग एसोसिएशन के नए अध्यक्ष भी बने थे, कौन? उमर क्रेमलेव। बाकी जर्मनी की यहाँ पे बात है तो इसकी कैपिटल बर्लिन है और जर्मनी की चांसलर का नाम क्या है? एंजेला मर्केल। इनका नाम आपने जरूर सुना होगा। अभी दिसंबर में फोर्ब्स की 100 मोस्ट पावरफुल वुमेन्स की जो लिस्ट आई थी उसमें टॉप पे रही थी ये एंजेला मर्केल। सेकंड नंबर पे थी यूरोपियन सेंट्रल बैंक की प्रेसिडेंट क्रिस्टीन लेगार्डे और तीसरे नंबर पे थी कमला हैरिस, अमेरिका की जो पहली महिला उपराष्ट्रपति बनी है। भारत से निर्मला सीतारमन इसमें 41 नंबर पे रही थी। फिर है हाल ही में खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 में कितने स्वदेशी खेलों को शामिल किया गया? तो आंसर होगा 4 को। अच्छा, वो 4 खेल कौन कौन से हैं वो आपको याद रखने हैं। एक तो है गतका, एक कलारी पयट्टू, एक थांगता और एक है मल्लखंब। बाकी मैं इनके बारे में भी आपको बताऊं थोड़ा थोड़ा। तो ये जो गतका है ये पंजाब का एक पारंपरिक मार्शल आर्ट रूप है। कलारी पयट्टू ये केरल का एक मार्शल आर्ट गेम है और थांगता ये मणिपुर का एक लोकप्रिय मार्शल आर्ट रूप है। बाकी मल्लखंब आपने नाम जरूर सुना होगा, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र का ये पारंपरिक खेल है और जिसमें मध्य प्रदेश का तो ये राजकीय खेल है, तो ये भी आपको याद होना चाहिए। अच्छा, पहले तो ये बताओ कि ये जो अगले साल हम कह रहे हैं ना खेलो इंडिया यूथ गेम्स होंगे, कहाँ पे होंगे? ये हरियाणा में होंगे, ये भी याद रखना। फिर है बीबीसी के वर्ष का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी पुरस्कार के लिए किसे चुना गया? तो आंसर होगा लुइस हैमिल्टन को। तो ब्रिटेन के फार्मूला वन ड्राइवर और 7 बार के चैंपियन लुइस हैमिल्टन को बीबीसी के साल के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी पुरस्कार के लिए चुना गया है। अच्छा, लुइस हैमिल्टन ये किस कार कंपनी के ड्राइवर हैं? तो मर्सिडीज के ये ड्राइवर हैं। फिर है Vajpayee the years that changed India नाम की बुक को किसने लिखा है? तो आंसर होगा शक्ति सिन्हा ने। तो जिस समय अटल बिहारी वाजपेयी जी प्रधानमंत्री थे उस समय उनके निजी सचिव रहे थे ये शक्ति सिन्हा, और अभी इन्होंने ये बुक लिखी है जिसका नाम है Vajpayee the years that changed India. और इस बुक को अभी रिलीज किया गया था 25 दिसंबर को, जब अटल बिहारी वाजपेयी जी की जयंती होती है, उस दिन हम गुड गवर्नेंस डे के रूप में भी मनाते हैं। बाकी चित्रा बनर्जी दीवा करुणी इनका पूरा नाम है। द लास्ट क्वीन नाम की बुक को लिखा इन्होंने। Anupam Kher your best day is today नाम की बुक लिखी। और एन के सिंह तो 15वें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं, अभी इन्होंने अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखी थी जिसका नाम है पोर्ट्रेट्स ऑफ पावर।
फिर अभी किसने ओह मिजोरम नाम की बुक को लिखा है? तो आंसर होगा पी एस श्रीधरन पिल्लई। कौन है ये? मिजोरम के गवर्नर हैं ये, और इन्होंने इस बुक को लिखा है और उस बुक को रिलीज किया हमारे उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू जी ने। तो एक्चुअली में ये बुक पी एस श्रीधरन पिल्लई के द्वारा लिखी गई कविताओं का एक कलेक्शन है। और आपको याद होगा इनके नाम से कुछ समय पहले इन्होंने एक और बुक लिखी थी जिसका नाम क्या था, कोरोना कविता काल। तो वो भी आप ध्यान रखो इनके नाम से। बाकी टी बंदोपाध्याय, इन्होंने बुक लिखी थी जिसका नाम है pandemonium the great Indian banking tragedy. और गुलजार ये कवि गीतकार हैं, अभी इनके जीवन पर एक बुक लिखी गई थी, किस नाम से, बॉस्कियाना। फिर है अभी राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 22 दिसंबर को। हर साल 22 दिसंबर को ही मनाते हैं नेशनल मैथमेटिक्स डे के रूप में। तो ये दिन गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन की जयंती को चिन्हित करने के लिए मनाया जाता है। इस बार इनकी 133वीं जयंती मनाई। और बेसिकली ये दिन मनाने का उद्देश्य है लोगों को गणित के विकास और मानवता के विकास में इसके महत्व से अवगत कराना। सिंपल सा याद रखो, राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाते हैं? 22 दिसंबर। और हाँ गाइस, अगर आपको ये current affairs की सीरीज अच्छी लग रही है तो इस वीडियो को लाइक करके अपना रेस्पॉन्स जरूर देना। और चलिए आज हम इस वीडियो के लाइक का टारगेट भी रखते हैं। इस वीडियो के लाइक का टारगेट रहेगा 5000 लाइक, ओनली 5000 लाइक। तो इसे अपने दोस्तों के साथ में शेयर करो, अपने एक व्हाट्सएप ग्रुप में, अपने एक स्टडी ग्रुप में इस वीडियो के लिंक को शेयर जरूर करो। और अगर इस वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो इसे आप सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद में पास में जो बेल आइकन आएगा उसे आप जरूर क्लिक करिए, ताकि अगली बार जब भी कोई इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड हो सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो बेल आइकन को क्लिक करना जरूरी है। चलिए बढ़ते हैं आगे। फिर है अमेरिका ने अपनी स्पेस फोर्स को कौन सा नया नाम दिया? तो आंसर होगा गार्जियंस। आपको याद होगा कुछ समय पहले हम लोगों ने पढ़ा था अमेरिका ने स्पेस फोर्स को लॉन्च किया था। मतलब जैसे आपकी जल सेना होती है, थल सेना होती है, वायु सेना होती है, वैसे ही अंतरिक्ष में अपनी सैटेलाइट के लिए अमेरिका ने अंतरिक्ष सेना यानी कि स्पेस कमांड को लॉन्च किया था। तो अब इस अमेरिकी स्पेस फोर्स ने अपने जाबाजों को गार्जियंस नाम दिया है, या अब गार्जियंस के नाम से जाने जाएंगे। अच्छा, अमेरिका के अभी नए प्रेसिडेंट किन्हें चुना गया? तो जो बिडेन 46 नंबर के हैं और पहली महिला उपराष्ट्रपति हैं कमला हैरिस। फिर अभी किस बैंक ने national payment corporation of India के साथ मिलकर रुपे सेलेक्ट डेबिट कार्ड को लॉन्च किया? तो आंसर होगा सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया ने। तो अभी सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया ने national payments corporation of India के साथ मिलकर रुपे सेलेक्ट नाम से एक डेबिट कार्ड का एक यूनिक वर्जन लॉन्च किया है। सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की बात करेंगे, मुंबई में हेडक्वार्टर है, सीईओ है पल्लव महापात्रा। और national payment corporation of India से याद रख लो, इसके एमडी सीईओ दिलीप असबे है, हेडक्वार्टर इसका मुंबई में है। बाकी बैंक ऑफ बड़ौदा, इसने महिलाओं के लिए आत्मनिर्भर महिला योजना शुरू की थी। लक्ष्मी विलास बैंक तो आप जानते ही उसका विलय, इसका मर्जर हो गया डीबीएस बैंक ऑफ इंडिया में।
और आईसीआईसीआई बैंक ने भी आई मोबाइल पे एप्लीकेशन को लॉन्च किया था। फिर अभी हाल ही में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार 2014 से 2018 तक भारत में तेंदुए की आबादी में कितने प्रतिशत की वृद्धि देखी गई? तो आंसर होगा 60 परसेंट। अभी हमारे जो पर्यावरण मंत्री है ना प्रकाश जावड़ेकर, उन्होंने भारत में तेंदुओं की स्थिति 2018 पर एक रिपोर्ट जारी की है और इस रिपोर्ट के अनुसार 2014 के बाद से चार सालों में भारत में तेंदुओं की आबादी में 60 प्रतिशत की वृद्धि देखी गई है। देखो मैं आपको नंबर में अगर बताऊं तो 2014 में भारत में तेंदुओं की संख्या थी 7910, तो ये बढ़ करके 60 परसेंट इंक्रीमेंट हुआ अगले चार सालों में, तो ये बढ़ करके 2018 में कितनी हो गई? बारह हज़ार आठ सौ बावन। और सबसे ज़्यादा तेंदुए आपके मध्य प्रदेश में है कितने? तीन हज़ार चार सौ इक्कीस। फिर अभी किसे लीजन ऑफ मेरिट सम्मान से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को। तो अभी अमेरिका के जो राष्ट्रपति हैं डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को देश के सबसे प्रतिष्ठित सम्मानों में से एक लीजन ऑफ मेरिट सम्मान से सम्मानित किया। तो भारत और अमेरिका के बीच रणनीतिक सहयोग बढ़ाने का नेतृत्व करने के लिए प्रधानमंत्री मोदी को ये सम्मान दिया गया। और अमेरिका में जो हमारे भारतीय राजदूत हैं तरनजीत सिंह संधू, उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी जी की तरफ से ये सम्मान प्राप्त किया। तो ये आप याद रखना। फिर अभी किस राज्य या यूनियन टेरिटरी में सेहत स्वास्थ्य बीमा योजना शुरू की गई? तो आंसर होगा जम्मू कश्मीर में। तो अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने ही 26 दिसंबर को जम्मू कश्मीर में ये सेहत स्वास्थ्य बीमा योजना को शुरू किया। तो इसमें उन लोगों को स्वास्थ्य बीमा प्रदान किया जाएगा जो आयुष्मान भारत योजना के तहत शामिल नहीं थे। फिर अभी किस राज्य सरकार ने महिलाओं के लिए बीसी सखी योजना शुरू करने की घोषणा की? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश सरकार ने। और इस योजना का उद्देश्य है महिलाओं को लाभ पहुंचाना। यहाँ पे बीसी का मतलब क्या हो गया? बैंकिंग कॉरेस्पॉन्डेंट, यानी कि बैंकिंग कॉरेस्पॉन्डेंट सखी योजना। तो इसकी शुरुआत ग्रामीण क्षेत्रों में बैंकिंग कॉरेस्पॉन्डेंट सखी तैनात करने के लिए की गई है और ये जो सखियां हैं ये लोगों को ग्रामीण इलाकों में बैंकिंग से जोड़ने में मदद करेंगी। फिर अभी Pandit Deendayal Upadhyay telecom skill excellence पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा एक तो श्रीनिवास कर्णम को और प्रोफेसर सुब्रत रॉय को। तो अभी हमारे जो आईटी मंत्री हैं रविशंकर प्रसाद, उन्होंने दोनों विजेताओं को ये Pandit Deendayal Upadhyay telecom skill excellence award 2020 से सम्मानित किया है, जिसमें पहला पुरस्कार मिला है श्रीनिवास कर्णम को, जिसमें उन्हें पचास हजार रुपये मिले। और क्यों मिला इन्हें ये पुरस्कार? तो गहरे समुद्र में संचार के लिए एक टेक्नोलॉजी इन्होंने डेवलप की उसी के लिए। और इसमें दूसरा पुरस्कार मिला प्रोफेसर सुब्रत रॉय को, इसमें उन्हें तीस हजार रुपये मिले। और इनको क्यों मिला? तो ट्रेन और पशु टकराव को रोकने के लिए एक टेक्नोलॉजी इन्होंने बनाई है और उसके लिए ही इनको ये सम्मान मिला है, ये पुरस्कार मिला है। और अभी इस टेक्नोलॉजी को जो इन्होंने टेक्नोलॉजी डेवलप की है ना, उस टेक्नोलॉजी को उत्तराखंड के राजाजी नेशनल पार्क में स्थापित भी किया गया है। फिर है किस राज्य सरकार ने गरीब लोगों के लिए दीनदयाल क्लिनिक खोला है? तो आंसर होगा गुजरात सरकार ने। तो अभी गुजरात सरकार ने एक लाख से ज़्यादा आबादी वाले शहरों और कस्बों में ये दीनदयाल क्लिनिक स्थापित किए हैं। तो ये घनी आबादी वाले शहरी क्षेत्रों में गरीब लोगों को उनके घर के पास स्वास्थ्य सेवा प्रदान करेंगे। तो इसी तरह से अभी क्लिनिक से आपको कुछ याद आ रहा होगा, तमिलनाडु सरकार ने तमिलनाडु में अम्मा मिनी क्लिनिक शुरू किए थे। उसके अलावा दिल्ली सरकार ने भी मोहल्ला क्लिनिक शुरू किए थे। देखो, गुजरात की कैपिटल गांधीनगर है, गवर्नर आचार्य देवव्रत है और मुख्यमंत्री हैं विजय रूपाणी। फिर है अभी रिपोर्टिंग इंडिया नाम की बुक को किसने लिखा है? तो आंसर होगा प्रेम प्रकाश ने। तो रिपोर्टिंग इंडिया नाम की जो ये बुक है, इसे एशियन न्यूज इंटरनेशनल के अध्यक्ष प्रेम प्रकाश ने लिखा है और इसे अभी हमारे जो विदेश मंत्री हैं सुब्रमण्यम जयशंकर, उन्होंने रिलीज किया है। तो सिंपल सा याद रखो, रिपोर्टिंग इंडिया नाम की बुक को किसने लिखा? प्रेम प्रकाश ने। बाकी Amish Tripathi Dharma decoding the epics for a meaningful life नाम की बुक को लिखा। शशि थरूर ने लिखी है द बैटल ऑफ बिलोंगिंग नाम की बुक। और मनीष सिसोदिया कौन सी बुक लिखी? बापू द अनफॉरगेटेबल. फिर अभी राष्ट्रीय किसान दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा तेईस दिसंबर को। और तेईस दिसंबर को ही क्यों मनाते हैं? क्योंकि देखो तेईस दिसंबर को हमारे जो पूर्व प्रधानमंत्री थे, पांचवें नंबर के प्रधानमंत्री थे ये चौधरी चरण सिंह जी, उनकी जयंती होती है। उन्होंने किसानों के कल्याण के लिए कई काम किए थे, इसीलिए हम उन्हीं की जयंती को ये नेशनल फार्मर्स डे के रूप में मनाते हैं, यानी कि तेईस दिसंबर को। अच्छा, नई दिल्ली में जो चौधरी चरण सिंह जी की समाधि स्थल है उसको क्या कहते हैं? किसान घाट कहते हैं, ये भी याद रखो। और कुछ और महान पुरुषों के समाधि स्थल को आप याद रखो, जैसे कि लाल बहादुर शास्त्री जी के समाधि स्थल को हम क्या कहते हैं? विजय घाट कहते हैं। महात्मा गांधी जी के समाधि स्थल को हम राजघाट कहते हैं। और इंदिरा गांधी के समाधि स्थल को क्या कहते हैं? शक्ति स्थल कहते हैं। और एक और याद रखो आप, अभय घाट, मोरारजी देसाई के समाधि स्थल को कहते हैं अभय घाट। फिर है हाल ही में किस बैंक ने एमएनएस यानी कि मल्टीनेशनल कंपनियों के लिए इन्फानाइट इंडिया नाम की एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया? तो आंसर होगा आईसीआईसीआई बैंक ने। तो अभी आईसीआईसीआई बैंक ने विदेशी कंपनियों को भारत में व्यापार स्थापित करने और विस्तार करने में मदद करने के लिए इन्फाइनाइट इंडिया नाम से एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया है। और इस पहल के माध्यम से आईसीआईसीआई बैंक का लक्ष्य है मल्टीनेशनल कंपनियों में अपनी स्थिति को मजबूत करना। देखो, आईसीआईसीआई बैंक का हेडक्वार्टर मुंबई में है, इसके एमडी सीईओ संदीप बख्शी है। हम है ना ख्याल आपका इसकी टैगलाइन है। अभी आपको याद होगा किसानों के लिए क्रेडिट योग्यता का आकलन करने के लिए सैटेलाइट डेटा का उपयोग करने वाला ये पहला बैंक बना था आईसीआईसीआई बैंक। उसके अलावा सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की बात करेंगे तो अभी NPCI national payment corporation of India के साथ मिलकर रुपे सेलेक्ट डेबिट कार्ड इसने लॉन्च किया था। इंडियन बैंक की बात करेंगे, business mentoring programme MSME portal को लॉन्च किया। और इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की बात करें तो इसके नए एमडी सीईओ बन गए जे वेंकट रामू। फिर है मसालों से विश्व की सबसे बड़ी पेंटिंग बनाकर किसने Guinness book of world record में अपना नाम दर्ज कराया है? तो आंसर होगा नेहा सिंह ने। नेहा सिंह ये बीएचयू की एक स्टूडेंट है और अभी इन्होंने मसालों की मदद से वर्ल्ड की सबसे बड़ी पेंटिंग बनाकर Guinness book of world record में अपना नाम दर्ज कराया है। ये जो पेंटिंग इन्होंने बनाई है इसकी लंबाई है 62.72 मीटर। इन्होंने पेंटिंग में मोक्ष का पेड़ बनाया है। बाकी आंग रीता शेरपा, आप जानते होंगे इनका नाम न्यूज़ में आया था, बिना ऑक्सीजन सिलेंडर के 10 बार माउंट एवरेस्ट पर फतेह करने वाले पहले व्यक्ति बने थे ये, जिसके लिए इन्होंने Guinness book of world record में अपना नाम दर्ज कराया था। और इनका नाम अभी न्यूज़ में क्यों था? क्योंकि इनका निधन हो गया। अच्छा, माउंट एवरेस्ट की अभी जो अपडेटेड हाइट आई है वो कितनी है? 8848, ये तो पहले थी, अब थोड़ी सी और बढ़ गई 0.86, तो इतनी अभी नई इसकी हाइट है, ये याद रखो लेटेस्ट। बाकी खगेंद्र थापा ये नेपाल से थे और ये दुनिया के सबसे छोटे व्यक्ति थे, इनका भी अभी निधन हो गया 2020 के स्टार्टिंग में। और अरहम ओम तलसानिया ये गुजरात के 6 साल के बच्चे हैं और अभी इन्होंने दुनिया के सबसे कम उम्र के कंप्यूटर प्रोग्रामर के रूप में गिनीज वर्ल्ड बुक में अपना नाम दर्ज कराया था। तो ये नाम वही हैं जो अभी न्यूज़ में थे, तो ये भी ध्यान रखें आप। फिर अभी किस देश ने विश्व के सबसे बड़े रेडियो टेलीस्कोप का निर्माण किया? तो आंसर होगा चाइना ने। तो एक्चुअली ये प्रश्न तो हम पहले भी पढ़ चुके हैं, लेकिन अभी इसने काम करना शुरू कर दिया, वर्किंग में आ गया ये, तो इसलिए फिर से मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। तो चाइना में विश्व के सबसे बड़े टेलीस्कोप का क्या नाम रखा? तो आंसर होगा फास्ट। फास्ट मतलब होता है 500 मीटर अपर्चर स्फेरिकल टेलीस्कोप। चाइना की कैपिटल बीजिंग है, करेंसी है रेनमिनबी, प्रेसिडेंट है शी जिनपिंग। फिर अभी किस फुटबॉलर ने गोल्डन फुट पुरस्कार जीता? तो आंसर होगा क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने। पुर्तगाल के स्टार फुटबॉलर हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो और अभी इन्होंने 2020 का गोल्डन फुट अवार्ड जीत लिया है। आपको याद होगा इस साल फोर्ब्स की हाईएस्ट पेड प्लेयर्स की जो लिस्ट आई थी उसमें फर्स्ट नंबर पे तो रॉजर फेडरर थे, स्विट्जरलैंड के टेनिस प्लेयर हैं। सेकंड नंबर पे थे क्रिस्टियानो रोनाल्डो। फिर है दक्षिण भारत का पहला बंदरों के बचाव के लिए पुनर्वास केंद्र किस राज्य में स्थापित किया जा रहा है? तो आंसर होगा तेलंगाना में। तो दक्षिण भारत में बंदरों के लिए पहला बचाव और पुनर्वास केंद्र ये तेलंगाना में स्थापित किया जा रहा है। अच्छा, इसके अलावा आपको बता दूं कि देश में पहला इस तरह का बंदरों के बचाव के लिए जो पुनर्वास केंद्र है वो हिमाचल प्रदेश में है और ये दक्षिण भारत का पहला है जो कि तेलंगाना में बना है। उत्तर प्रदेश से अभी आपको याद होगा गिद्धों के संरक्षण के लिए यानी कि गिद्ध संरक्षण और प्रजनन केंद्र स्थापित किया गया उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में।
केरल से आपको याद होगा हाथियों के लिए सबसे बड़ा देखभाल केंद्र यानी कि एलिफेंट रिहेबिलाइजेशन सेंटर ये केरल के कुत्तूर में बना, केरल के कुट्टूर में। उत्तराखंड से आपको क्या याद आता है? उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले में हिम तेंदुआ यानी कि स्नो लेपर्ड के संरक्षण में भारत का पहला हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र स्थापित किया जा रहा है, ये भी ध्यान रखो। फिर है न्यू जर्सी ने किस अभिनेता को लाइफ टाइम अचीवमेंट से सम्मानित किया? तो आंसर होगा धर्मेंद्र को। और इस तरीके से ये सम्मान पाने वाले वो पहले भारतीय बन गए। तो हिंदी सिनेमा में धर्मेंद्र के अमूल्य योगदान को देखते हुए ये सम्मान दिया गया। फिर अभी एसोचेम के नए अध्यक्ष कौन बन गए हैं? तो आंसर होगा विनीत अग्रवाल। तो अभी लॉजिस्टिक प्रमुख transport corporation of India limited के जो मैनेजिंग डायरेक्टर है विनीत अग्रवाल, अभी ये एसोचेम के नए अध्यक्ष बन गए हैं। और किनकी जगह ली इन्होंने? तो निरंजन हीरानंदानी की। इनके अलावा सुमंत सिंह एसोचेम के ये नए वरिष्ठ उपाध्यक्ष बने हैं। और एसोचेम से आपको याद होगा अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने रतन टाटा जी को ASSOCHAM enterprise of the century award 2020 से भी सम्मानित किया था। तो यहाँ से विनीत अग्रवाल का नाम आप याद रखेंगे क्योंकि ये एसोचेम के नए अध्यक्ष बन गए। बाकी उदय शंकर ये फिक्की के नए चेयरमैन बने। रंजीत सिंह डिसाले इंपॉर्टेंट नाम रहेगा एग्जाम के लिए। ग्लोबल टीचर पीस प्राइज जीतने वाले ये पहले भारतीय बने हैं, इसीलिए। Kuldeep Handu fit India movement के एम्बेसडर बने। अच्छा, एसोचेम का फुल फॉर्म क्या होता है भैया? The associated chambers of commerce and industry of India. फिर अभी हाल ही में राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस, नेशनल कंज्यूमर राइट डे, ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 24 दिसंबर को। हर साल 24 दिसंबर को ही मनाते हैं हम ये नेशनल कंज्यूमर राइट डे के रूप में। और 24 दिसंबर को ही क्यों मनाते हैं? क्योंकि 24 दिसंबर 1986 में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 को मंजूरी दी गई थी। और इस दिन को मनाने का उद्देश्य है उपभोक्ताओं को जागरूक बनाना। अच्छा चलो ये बताओ, हमारे उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्री का अतिरिक्त प्रभार किनके पास है? तो आंसर होगा पीयूष गोयल के पास। पहले इसके मंत्री रामविलास पासवान थे, जिनका निधन हो गया था, रामविलास पासवान। और उनके निधन के बाद इस मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार, एडिशनल चार्जेस दे दिया गया हमारे रेल मंत्री पीयूष गोयल को। तो ये याद रखो। अब ध्यान से सुनना, ये तो नेशनल कंज्यूमर राइट डे हो गया। एक वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे भी होता है, कब मनाते हैं? पंद्रह मार्च को। और नेशनल कंज्यूमर राइट डे की थीम थीम रही द सस्टेनेबल कंज्यूमर. फिर है हाल ही में जारी अयोध्या नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो आंसर होगा माधव भंडारी। तो अभी महाराष्ट्र के जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं देवेंद्र फडणवीस, उन्होंने ये अयोध्या नाम की बुक को अभी रिलीज किया और इसको लिखा है माधव भंडारी ने।
तो इस पुस्तक में, तो इस बुक में उत्तर प्रदेश के अयोध्या शहर से संबंधित विभिन्न संदर्भों को एक साथ प्रस्तुत किया गया है। तो बुक का नाम याद रखो, सीधा सा अयोध्या है और लिखा है माधव भंडारी ने। अयोध्या से आपको एक बुक और मैं लिंक करके याद कराता हूँ, अमेजिंग अयोध्या, याद होगा आपको, आ, ये अगस्त सितंबर की बात है, तब आई थी ये बुक। इसको लिखा था नीना रॉय ने। बाकी David Attenborough Indira Gandhi peace prize 2020 जीता था इन्होंने। हेमंत खत्री हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड के सीएमडी बने। फिर हाल ही में किसकी आत्मकथा जिसका नाम है in pursuit of justice and autobiography इसको लॉन्च किया गया? तो आंसर होगा राजिंदर सच्चर को। तो स्वर्गीय न्यायमूर्ति हैं ये राजिंदर सच्चर, इनकी आत्मकथा है जिसका नाम है इन परस्यूट ऑफ जस्टिस। तो मरणोपरांत यानी कि इनके मरने के बाद मरणोपरांत इसको लॉन्च किया गया है। राजेंद्र सच्चर इनका नाम है। बाकी Anita Anand Pen Hassel Tiltman prize 2020 इन्होंने जीता था। राजकमल झा, या जानते होंगे आप इनका नाम, रविंद्रनाथ टैगोर साहित्यिक पुरस्कार इन्होंने जीता था। फिर बताओ अभी किसे स्टीफन एडबर्ग स्पोर्ट्समैनशिप अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा राफेल नडाल को। तो एक्चुअली में अभी 2020 के एटीपी यानी कि एसोसिएशन ऑफ टेनिस प्रोफेशनल्स के शीर्ष पुरस्कारों की घोषणा की गई, जिसमें स्पेन के जो टेनिस प्लेयर है राफेल नडाल, उन्होंने स्टीफन एडबर्ग स्पोर्ट्समैनशिप अवार्ड 2020 जीता। जबकि सर्बिया के जो टेनिस प्लेयर हैं नोवाक जोकोविच, इनको ईयर एंड नंबर वन पुरस्कार से सम्मानित किया गया। और स्विट्जरलैंड के जो टेनिस प्लेयर हैं रोजर फेडरर, इनको सिंगल्स कैटेगरी में फैंस फेवरेट अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया। बाकी एक रशियन टेनिस प्लेयर हैं आंद्रे रुबलेव, इनको most improved player of the year 2020 से सम्मानित किया गया था। और स्पेन के फर्नांडो विंसेट, इनको coach of the year award 2020 से सम्मानित किया गया था। तो ये सारे अवार्ड मैंने आपको बता दिए, इनको ध्यान रख लेना। फिर है भारतीय सेना ने किस बैंक के साथ सैन्य वेतन पैकेज के लिए समझौता किया? तो आंसर होगा बैंक ऑफ बड़ौदा। तो अभी भारतीय सेना ने बैंक ऑफ बड़ौदा के साथ समझौता किया है, जिसके तहत बैंक अपनी नई सेवा बड़ौदा सैन्य वेतन पैकेज के थ्रू विशेष बैंकिंग सेवाओं की पेशकश करेगा। इसमें बैंक ऑफ बड़ौदा मौजूदा और रिटायर्ड सैन्य कर्मियों को बैंकिंग सेवाएं उपलब्ध कराएगा। देखो बैंक ऑफ बड़ौदा, इसका हेडक्वार्टर वडोदरा गुजरात में है। इसके चेयरमैन हसमुख अधिया हैं, एमडी सीईओ अभी बने थे संजीव चड्डा। और इसने अभी महिलाओं के लिए आत्मनिर्भर महिला योजना शुरू की थी। बाकी आईसीआईसीआई बैंक अभी मल्टीनेशनल कंपनियों के लिए इनफाइनाइट इंडिया नाम से एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म लॉन्च किया था। और सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया ने एनपीसीआई के साथ मिलकर रुपे सेलेक्ट नाम से डेबिट कार्ड लॉन्च किया। बाकी लक्ष्मी विलास बैंक तो मैं कई बार आपको बता दिया, डीबीएस बैंक ऑफ इंडिया में इसका विलय हो गया, मर्ज हो गया ये।
फिर अभी किस टाइगर रिजर्व से राजाजी टाइगर रिजर्व में पहले बाघ को स्थानांतरित किया गया? तो आंसर होगा जिम कॉर्बेट टाइगर रिजर्व। तो अभी उत्तराखंड के वन विभाग ने जिम कॉर्बेट टाइगर रिजर्व से राजाजी टाइगर रिजर्व में पहले बाघ को ट्रांसफर किया है। एक्चुअली में राजाजी टाइगर रिजर्व में बाघों की संख्या को बढ़ाने के लिए ऐसा किया गया है। तो बाघों को शिफ्ट करने की परियोजना के तहत टोटल पांच बाघों को राजाजी टाइगर रिजर्व में शिफ्ट किया जाएगा। वर्तमान में राजाजी टाइगर रिजर्व में 37 बाघ हैं। बाकी जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, इसकी स्थापना 1936 में हुई थी। भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क है ये। इसे पहले हैली नेशनल पार्क के नाम से जाना जाता था। बाकी देखो आ, कुछ और मैं आपको बताता हूँ नाम जो भी न्यूज़ में थे टाइगर रिजर्व, जैसे कि पक्के टाइगर रिजर्व। पहले तो ये बताओ ये कहाँ पे मिलेगा आपको? अरुणाचल प्रदेश में। और अभी पूर्वोत्तर का पहला टाइगर रिजर्व बना था ये ग्रीन सैनिकों को कोविड नाइन्टीन के लिए बीमा कवर प्रदान करने वाला। अच्छा, पन्ना टाइगर रिजर्व ये कहाँ का है? मध्य प्रदेश का। और अभी इसे यूनेस्को की world network of biosphere reserve की सूची में शामिल किया गया था। और इस तरीके से भारत का ये बारहवां और मध्य प्रदेश का तीसरा टाइगर रिजर्व बना। और पीलीभीत टाइगर रिजर्व ये कहाँ का है? उत्तर प्रदेश का। तो बाघों की संख्या को चार महीने में दोगुना करने के लिए पहला अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार जीता है इसने। कौन सा अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार? टी एक्स टू। फिर अभी किस कंपनी ने कॉरपोरेट उत्कृष्टता श्रेणी में प्रतिष्ठित C I I I T C sustainability award 2020 जीता? तो आंसर होगा एनटीपीसी ने। तो अभी हाल ही में देश की सबसे बड़ी विद्युत उत्पादक कंपनी एनटीपीसी लिमिटेड ने कॉरपोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व के क्षेत्र में यानी कि सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी की कैटेगरी में प्रतिष्ठित C I I I T C sustainability award 2020 जीता है। तो ये कॉरपोरेट सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी कैटेगरी में सर्वोच्च पुरस्कार है और ये दूसरी बार है जब एनटीपीसी को ये पुरस्कार मिला है। और आपको बता दूं कि इस कैटेगरी में पुरस्कार जीतने वाला एनटीपीसी एकमात्र पब्लिक सेक्टर यूनिट है। एनटीपीसी से इसके मैनेजिंग डायरेक्टर चेयरमैन का नाम याद रख लो आप, गुरदीप सिंह है। इनका कार्यकाल अभी 2025 तक के लिए बढ़ा दिया गया था। एनटीपीसी मतलब होता है नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन। फिर है हाल ही में पर्यावरण मंत्रालय ने ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को बचाने के लिए कौन सी पहल शुरू की? तो आंसर होगा फायरफ्लाई बर्ड डाइवर्टर। तो अभी पर्यावरण मंत्रालय और वन्य जीव संरक्षण सोसाइटी ने पोखरण क्षेत्र में हाई वोल्टेज ट्रांसमिशन लाइनों से ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की रक्षा करने के लिए फायरफ्लाई बर्ड डाइवर्टर पहल को शुरू किया है। तो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की रिपोर्ट के अनुसार जो थार का क्षेत्र है वहां पे जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है उनकी आबादी के लिए हाई वोल्टेज जो ट्रांसमिशन लाइन है वो मुख्य खतरा है। तो अब इनमें होगा क्या? तो इसमें पावर लाइनों पर फायरफ्लाई बर्ड डाइवर्टर स्थापित किए जाएंगे। तो ये पक्षियों के लिए रिफ्लेक्टर का काम करेंगे ताकि वो इन बिजलियों की लाइनों से टकराने से बच सके, क्योंकि वो उड़ती है, टकराती है और फिर गिर करके मर जाती है। और ग्रेट इंडियन बस्टर्ड याद रखो, दो पॉइंट बताऊंगा, Rajasthan का ये स्टेट बर्ड है और IUCN की रेड लिस्ट में यह शामिल है। फिर इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन की विश्व रैंकिंग 2020 में भारतीय पुरुष हॉकी टीम की रैंक क्या है? तो आंसर होगा चौथे नंबर पे है। अच्छा, आप ध्यान से सुनना, अभी इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन ने महिला और पुरुष टीमों की रैंकिंग जारी की है, जिसमें भारतीय पुरुष हॉकी टीम तो चौथे स्थान पर है और इसमें टॉप पे बेल्जियम है। और बेल्जियम आपको याद होगा अभी जो फीफा रैंकिंग आई थी उसमें भी टॉप पे बना हुआ है, जिसमें भारत 104 नंबर पे था। अच्छा, हमने कहा पुरुषों की रैंकिंग में तो भारत चौथे स्थान पर है, टॉप पे बेल्जियम है। महिला हॉकी टीम में बात करेंगे तो भारत की रैंक 9 है, टॉप पे इसमें नीदरलैंड है। तो ये दोनों मैंने आपको बता दिया, दोनों याद रखना। प्रश्न में तो पुरुषों का पूछा गया है तो मैंने आंसर 4 बताया। बाकी इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन से आप याद रखो, इसका हेडक्वार्टर लॉजेन स्विट्जरलैंड में है, प्रेसिडेंट नरेंद्र बत्रा है। फिर अभी किस राज्य सरकार ने किसानों के लिए फ्रूट्स पोर्टल को शुरू किया? तो आंसर होगा कर्नाटक। तो अभी कर्नाटक सरकार ने कृषि संबंधी जानकारी इकट्ठा करने के लिए ई गवर्नेंस पोर्टल फ्रूट्स को शुरू किया है। फ्रूट्स का मतलब हो गया farmer registration and unified beneficiary information system. तो इसमें सभी किसानों को पंजीकृत यानी कि रजिस्टर्ड किया जाएगा और केनरा बैंक ने पायलट बेसिस पे इस पोर्टल को चलाने की सहमति भी ली है। कर्नाटक की कैपिटल बेंगलुरु है। बी एस येदियुरप्पा यहाँ के मुख्यमंत्री हैं और वाजुभाई वाला गवर्नर है। फिर है हाल ही में तसोकर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स को बयालीसवें रामसर साइट के रूप में जोड़ा गया है। आपको बताना है ये वेटलैंड कहाँ पर स्थित है? तो आंसर होगा लद्दाख में। तो अभी लद्दाख में स्थित आपस में जुड़ी दो झीलों को वेटलैंड आर्द्र भूमि घोषित किया गया है और इन झीलों के नाम है स्तारता सापुक तसो, जो कि मीठे पानी की झील है, और दूसरी है स्तारता सापुक तसोकर, जो कि खारे पानी की झील है। और अब ये लद्दाख की दूसरी और देश की बयालीसवीं रामसर साइट बन गई है। मैंने आपको बताया ये जो खारे पानी और मीठे पानी की झील है ये आपस में जुड़ी हुई है। एक साइड में खारे पानी की है तो दूसरे साइड में मीठे पानी की है। और ये जो खारे पानी की तसोकर झील है ये सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित जलीय क्षेत्र है। अच्छा, वेटलैंड का मतलब क्या होता है? तो देखो, ये एक ऐसा भूभाग होता है जहां हर समय पानी रहता है, इसमें पक्षियों का बसेरा रहता है और जलीय पौधों का बाहुल्य रहता है। और इसे रामसर इसलिए कहते हैं क्योंकि 2 फरवरी 1971 में जलीय जीवों और पक्षियों के संरक्षण के लिए ईरान के रामसर शहर में इस संधि पर हस्ताक्षर हुए थे, इसीलिए हम इसको रामसर कहते हैं। तो अब याद रखना, टोटल रामसर साइट्स भारत में हो गई है कितनी? 42।
फिर राष्ट्रीय सुशासन दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 25 December को। एक्चुअली में 25 December को हमारे जो पूर्व प्रधानमंत्री थे आ, कौन, अटल बिहारी वाजपेयी जी, उनकी जयंती होती है, जिसे को हम सुशासन दिवस, गुड गवर्नेंस डे के रूप में मनाते हैं। इस बार 2020 में उनकी 96th जयंती मनाई गई। अटल बिहारी वाजपेयी जी वैसे हमारे तीन बार प्रधानमंत्री रहे थे। ये पहली बार 1996 में बने थे मात्र 13 दिनों के लिए। दूसरी बार 1998 से 1999 तक रहे थे 13 महीनों के लिए, और फिर पूरे टाइम रहे थे यानी कि 1999 से 2004 तक रहे थे ये। और काफ़ी सारी जगहों का इनके नाम पे नाम भी बदले गए, जैसे कि कुछ मैं आपको बताऊं, छत्तीसगढ़ में जो नया रायपुर है उसका नाम अटल नगर करा गया। उत्तर प्रदेश का जो हजरतगंज चौराया है उसका नाम अटल चौक करा गया। मध्य प्रदेश का जो हबीबगंज रेलवे स्टेशन है उसका नाम अटल जी के नाम पे रखा गया। और अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने हिमाचल प्रदेश में रोहतांग दर्रे में अटल टनल का भी उद्घाटन किया था, उसका नाम इन्हीं के नाम पे रखा गया था। बाकी गुजरात का साबरमती घाट भी आप याद रख सकते हो, अटल घाट उसका नाम रखा था। अच्छा, वैसे मैं आपको बता दूं कि 25 December को पंडित मदन मोहन मालवीय जी की भी जयंती होती है, जिन्होंने बीएचयू की स्थापना की थी। फिर है आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस कौन नियुक्त हुए हैं? तो आंसर होगा अरूप कुमार गोस्वामी। अभी तक जो आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस रहे उनका नाम है जेके माहेश्वरी। और वैसे जेके माहेश्वरी के बारे में हमने पढ़ा था, अभी ये सिक्किम हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस होंगे। आंध्र प्रदेश में तो आ गए कौन? अरूप कुमार गोस्वामी। जेके माहेश्वरी चल जाएंगे सिक्किम हाईकोर्ट में। उसके अलावा एस मुरलीधर ये उड़ीसा हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस बन गए। और उड़ीसा में जो अब तक थे मोहम्मद रफ़ीक, वो चल गए मध्य प्रदेश में। और एक और नाम याद रखो आप, हिमा कोहली का तेलंगाना हाईकोर्ट की चीफ जस्टिस बनी है, तेलंगाना हाईकोर्ट की पहली महिला चीफ जस्टिस बनी है, ऐसे याद रखो। फिर अभी केंद्र सरकार ने डीटीएच यानी कि डायरेक्ट टू होम प्रसारण सेवाओं में कितने प्रतिशत एफडीआई यानी कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को मंजूरी दे दी? तो आंसर होगा 100%। एफडीआई से अभी आपको याद होगा सरकार ने रक्षा क्षेत्र में कितने प्रतिशत एफडीआई को मंजूरी दी थी, याद है क्या आपको? 74% याद रखना। फिर बताओ भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम ये कहाँ पे बनाया जा रहा है? तो आंसर होगा उड़ीसा में। तो उड़ीसा के जो मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक, उन्होंने अभी घोषणा की थी कि उड़ीसा के राउरकेला में एक नया विश्व स्तरीय हॉकी स्टेडियम बनाया जाएगा जो कि देश का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम होगा। और आपको तो पता ही है 2023 में मेंस हॉकी वर्ल्ड कप ये उड़ीसा में ही होंगे, उड़ीसा के भुवनेश्वर और राउरकेला में। बाकी पश्चिम बंगाल देश का पहला टायर पार्क बना यहाँ पे। और गोवा की बात करेंगे तो हर घर जल वाला देश का पहला राज्य बना ये। और केरल से आप याद रख सकते हो कि केरल सब्जियों के लिए आधार मूल्य निर्धारित करने वाला देश का पहला राज्य बना था। उड़ीसा की कैपिटल भुवनेश्वर है। मुख्यमंत्री नवीन पटनायक है और गणेशी लाल गवर्नर हैं।
फिर आपको बताना है अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस शहर में देश की पहली पूरी तरह से स्वचालित चालक रहित ट्रेन का उद्घाटन किया, तो आंसर होगा नई दिल्ली में। तो 28 दिसंबर की ये बात है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने देश की पहली ड्राइवरलेस मेट्रो ट्रेन का उद्घाटन किया, जो कि दिल्ली मेट्रो की मेजेंटा लाइनों पर चलेगी। ये 37 किलोमीटर की मजेंटा लाइन जनकपुरी पश्चिम और बॉटनिकल गार्डन को आपस में जोड़ेगी। तो याद रखना ये होगी भारत की पहली पूरी तरह से ड्राइवरलेस ट्रेन। प्रश्न देखो क्या है कि अभी हाल ही में आरबीआई ने किस बैंक के लाइसेंस को रद्द कर दिया था, तो आंसर होगा सुभद्रा लोकल एरिया बैंक। तो अभी आरबीआई ने महाराष्ट्र के कोल्हापुर में स्थित सुभद्रा लोकल एरिया बैंक का लाइसेंस को रद्द कर दिया। अच्छा, इसी तरह से आपको याद होगा अभी कुछ समय पहले भी आरबीआई ने महाराष्ट्र के कराड़ जनता सहकारी बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया था। और ये लाइसेंस रद्द क्यों किया, तो पर्याप्त पूंजी और कमाई की संभावना नहीं होने के कारण। अच्छा, सुभद्रा लोकल एरिया बैंक के एमडीसीयू का नाम है संजय अग्रवाल। और अब इसके बाद भारत में केवल दो लोकल एरिया बैंक ऑपरेशन में है, एक तो कोस्टल लोकल एरिया बैंक और Krishna Bhim Samruddhi local area bank. देखो आरबीआई से याद रख लो, इसकी स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1935 को, मुंबई में हेडक्वार्टर है, वर्तमान में इसके गवर्नर हैं शक्तिकांत दास। कौन से नंबर के हैं, तो 25वें नंबर के हैं। फिर है the light of Asia the poem that defined the Buddha नाम की बुक को किसने लिखा, तो आंसर होगा जयराम रमेश ने। तो पूर्व केंद्रीय मंत्री हैं ये जयराम रमेश, और अभी इन्होंने ये बुक लिखी है जिसमें बुद्ध और उनकी शिक्षाओं के बारे में लोगों की सोच को आकार दिया गया है। बुक का नाम है the light of Asia the poem that defined the Buddha. अच्छा, जयराम रमेश से एक और पॉइंट मैं आपको बताता हूँ। अभी आ, कुछ समय पहले कमला देवी चट्टोपाध्याय बुक प्राइज 2020 से भी इनको सम्मानित किया था, एक तो जयराम रमेश को और इनके साथ अमित आहूजा को। तो वहां पर भी आपने इनका नाम पढ़ा था, तो इनका नाम लिंक करके मैंने उस पॉइंट को भी आपको रिवाइज करा दिया। बाकी कैलाश सत्यार्थी 2014 में नोबेल पीस पुरस्कार जीता था, पीस प्राइज जीता था। अभी इन्होंने बुक लिखी है जिसका नाम है कोविड नाइन्टीन सभ्यता का संकट और समाधान, यानी कि इंग्लिश में बोलेंगे तो COVID nineteen crisis of civilization and solution. फिर रिपोर्टिंग इंडिया नाम की बुक को लिखा प्रेम प्रकाश ने। और अमिश त्रिपाठी ने कौन सी बुक लिखी, Dharma decoding the epic for a meaningful life. फिर है किस राज्य सरकार ने यूनिसेफ के सहयोग से छात्रों के लिए कैरियर पोर्टल को लॉन्च किया, तो आंसर होगा उड़ीसा। तो अभी उड़ीसा सरकार ने यूनिसेफ के साथ मिलकर सेकेंडरी और हायर सेकेंडरी के छात्रों के लिए करियर पोर्टल को लॉन्च किया है।
तो ये एक ऐसा यूनिक पोर्टल है जहाँ पे करियर या कॉलेज या प्रवेश परीक्षाओं या स्कॉलरशिप के बारे में तो जानकारी मिलेगी ही, साथ में छात्र विशेषज्ञों से बातचीत करके अपने करियर से संबंधित हर ज़रूरी सलाह भी ले सकेंगे। अच्छा, यूनिसेफ का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? न्यूयॉर्क में है और इसके एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं हेनरिटा एच फोर। उड़ीसा की कैपिटल तो भुवनेश्वर है, नवीन पटनायक यहाँ के मुख्यमंत्री हैं और गणेशी लाल गवर्नर हैं। फिर है बीसीसीआई ने किसे सीनियर नेशनल सिलेक्शन कमेटी का चेयरमैन बनाया है? तो आंसर होगा चेतन शर्मा को। तो भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व तेज गेंदबाज हैं ये और अभी इन्हीं को बीसीसीआई के सिलेक्शन कमेटी का नया अध्यक्ष बनाया गया। ये सुनील जोशी की जगह लेंगे। अच्छा, चेतन शर्मा के साथ ही पूर्व तेज गेंदबाज देबाशीष मोहंती और अभय कुरीविला को भी पांच मेंबर सिलेक्शन कमेटी में शामिल किया गया। बाकी अरूप कुमार गोस्वामी अभी आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस अपॉइंट हुए। जेके माहेश्वरी सिक्किम हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस बने और एस मुरलीधर ये उड़ीसा हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस बने। उड़ीसा में अभी तक कौन थे चीफ जस्टिस? मोहम्मद रफीक थे। वो अब कहाँ चले गए? मध्य प्रदेश में चले गए। तो ये भी ध्यान रखना। फिर है हाल ही में जारी banking, financial services and insurance movers and shakers 2020 ranking में टॉप पे कौन सा बैंक रहा? तो आंसर होगा एचडीएफसी। तो अभी एचडीएफसी बैंक देश की 100 बैंकिंग फाइनेंशियल सर्विसेज और बीमा कंपनियों की रैंकिंग में टॉप पे रहा है। सेकंड नंबर पे इसमें आईसीआईसीआई है, थर्ड नंबर पे रहा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। और इस रैंक को जारी किया विजिकी ने, विजिकी। अच्छा, इसके अलावा वॉलेट एंड यूपीआई कैटेगरी में Google Pay number one UPI application बन गया, जबकि पेमेंट्स बैंक की कैटेगरी में एयरटेल पेमेंट बैंक टॉप पे रहा है। अच्छा, एचडीएफसी बैंक की बात हुई है तो दो तीन पॉइंट इससे भी याद रखो, जैसे कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मुंबई में है। एमडी सीईओ इसके शशिधर जगदीशन है। इसकी टैगलाइन होती है वी अंडरस्टैंड योर वर्ल्ड. बाकी बैंक ऑफ बड़ौदा अभी भारतीय सेना के साथ सैन्य वेतन पैकेज के लिए समझौता किया था इसने। और सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया आप जानते ही हो, national payment corporation of India के साथ मिलकर रुपे सेलेक्ट नाम से डेबिट कार्ड लॉन्च किया था। और आईसीआईसीआई बैंक की बात करेंगे तो मल्टीनेशनल कंपनियों के लिए इनफाइनाइट इंडिया नाम से एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म लॉन्च किया था इसने। फिर है किस राज्य में भारत की पहली लिथियम रिफाइनरी स्थापित की जाएगी? तो आंसर होगा गुजरात में। तो ये भारत की पहली लिथियम रिफाइनरी होगी जो गुजरात में स्थापित की जाएगी। तो आपको पता है जो आपकी बैटरीज वगैरह होती है उनमें लिथियम को यूज़ किया जाता है, तो इस रिफाइनरी में जो लिथियम और होगा उसको प्रोसेस करने का काम किया जाएगा।
देखो, वैसे तो भारत में लिथियम पाया जाता नहीं है, तो हम लिथियम को इंपोर्ट करते हैं। तो अब मणिकरण पावर लिमिटेड देश की सबसे बड़ी बिजली व्यापार और नवीकरणीय ऊर्जा कंपनी है, जो इस रिफाइनरी को स्थापित करने के लिए लगभग एक हजार करोड़ रुपए का निवेश करेगी। और इस रिफाइनरी के लिए जो लिथियम और आएगा वो ऑस्ट्रेलिया से आयात किया जाएगा, इंपोर्ट किया जाएगा। देखो, गुजरात की कैपिटल गांधीनगर है, जो कि कॉन्स्टिट्यूएंसी है हमारे गृह मंत्री अमित शाह की। मुख्यमंत्री विजय रूपाणी है और आचार्य देवव्रत यहाँ के गवर्नर है। फिर चीफ जस्टिस कौन है? विक्रमनाथ है। फिर है, हाल ही में फीफा ने अंडर 17 और अंडर 20 वर्ल्ड कप को कब तक के लिए स्थगित कर दिया, पोस्टपोन कर दिया? तो आंसर होगा 2023। एक्चुअली में फीफा अंडर 17 और ये अंडर 20 मेंस वर्ल्ड कप है ना, ये अगले साल होने थे, पर कोरोना वायरस के कारण अभी उसे कैंसिल कर दिया गया। अच्छा, ये होने वाले कहां पर थे? तो अंडर 17 होने थे पेरू में और अंडर 20 होने थे इंडोनेशिया में, और अब ये होंगे 2023 में। अब ध्यान से सुनना, ये जो हम प्रश्न में बात कर रहे हैं ये है मेंस वर्ल्ड कप, अंडर 17 और अंडर 20 मेंस वर्ल्ड कप, ये अब 2023 में होंगे। अंडर 17 तो मैंने आपको बताया कहां पे होंगे, पेरू में, अंडर 20 होंगे इंडोनेशिया में। अब ध्यान से सुनना, कुछ समय पहले हम लोगों ने पढ़ा था कि जो FIFA under 17 women world cup है वो पहले 2020 में होने वाले थे भारत में, फिर हमने उसको आगे किसका के कर दिया था 2021 में कोरोना वायरस के कारण, और फिर अभी फीफा ने कहा कि हम तो इसे 2021 में भी इसमें भी नहीं कराएं, हम तो इसे पूरा ही रद्द करते हैं, कैंसिल करते हैं। और भारत को बोला कि आप एक काम करना, आप 2022 वाले को होस्ट कर लेना। तो अब अंडर 17 वुमेन वर्ल्ड कप जो 2020 में होने वाले थे वो तो हो ही नहीं रहे, कैंसिल ही हो गए। अब भारत होस्ट करेगा 2022 वाले को। उसी तरह से 2022 में ही आपके अंडर 20 वुमेन वर्ल्ड कप भी होंगे, जिसको होस्ट करेगा कोस्टा रिका। देखो, फीफा से दो पॉइंट याद रख लो, इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में, प्रेसिडेंट है ज्ञानी इन्फेनिटो। फिर देश की सबसे युवा मेयर कौन बनेंगी? तो आंसर होगा आचार्य राजेंद्रन। तो केरल के तिरुअनंतपुरम में पार्षद चुनी गई हैं ये आर्या राजेंद्रन, और इनको पार्टी की ओर से मेयर पद का प्रत्याशी बनाया गया है और इनकी उम्र है मात्र 21 साल। तो चुनाव के बाद ये देश की सबसे युवा मेयर बन जाएंगी। बाकी हिमा कोहली ये तेलंगाना हाईकोर्ट की पहली महिला चीफ जस्टिस बनी है। संगीता श्रीवास्तव ये इलाहाबाद विश्वविद्यालय की पहली महिला कुलपति वाइस चांसलर बनी, और वर्षा जोशी राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड की अध्यक्ष बनी। फिर हाल ही में किसने अटल बिहारी वाजपेयी जी पर एक बुक को रिलीज किया? तो आंसर होगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। तो अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पूर्व प्रधानमंत्री की अभी 96th जयंती को चिन्हित करने के लिए संसद में Atal Bihari Vajpayee in parliament a commemorative volume नाम की बुक को रिलीज किया है। अभी याद है अटल जी की जयंती मनाई थी हमने 25 दिसंबर को, जिस दिन गुड गवर्नेंस डे के रूप में भी हम लोग मनाते हैं। और वैसे आपको बता दूं, अभी हिमाचल प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं जयराम ठाकुर, उन्होंने शिमला में अटल बिहारी वाजपेयी जी की 18 फीट ऊंची प्रतिमा का भी अनावरण किया, उसको रिलीज किया मतलब। फिर है हाल ही में भारत में इलेक्ट्रिक ट्रैक्टर लॉन्च करने वाली पहली कंपनी कौन सी बन गई है? तो आंसर होगा सोनालिका। तो अभी सोनालिका कंपनी ने भारत का पहला इलेक्ट्रिक ट्रैक्टर को लॉन्च किया है और कंपनी ने इसका नाम टाइगर इलेक्ट्रिक रखा है। देखो सोनालिका, इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा होशियारपुर पंजाब में और इसके संस्थापक हैं लक्ष्मण दास मित्तल। फिर है हाल ही में 2020 के तानसेन सम्मान से किसे सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा पंडित सतीश व्यास को। तो पंडित सतीश व्यास ये संतूर वादक हैं और अभी इन्हीं को मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा दिए जाने वाले तानसेन सम्मान 2020 से सम्मानित किया गया है। तो इनका नाम आप याद रखना और इस सम्मान में इन्हें दो लाख रुपए की राशि और एक प्रशस्ति पत्र दिया जाएगा। बाकी विद्युत मोहन का नाम आपने सुना होगा, young champions of the earth के रूप में इनको चुना गया था। David Attenborough Indira Gandhi peace prize 2020 जीता था और रंजीत सिंह डिसाले, बड़ा इंपॉर्टेंट नाम है भैया, क्योंकि ग्लोबल टीचर प्राइज जीतने वाले पहले भारतीय जो बने थे ये। फिर अभी हाल ही में किस राज्य ने भारत की पहली हॉट एयर बैलून सफारी को लॉन्च किया? तो आंसर होगा मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश में जो बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व है उसमें भारत की पहली ये हॉट एयर बैलून सफारी को लॉन्च किया गया। वैसे तो भारत में कई हॉट एयर बलून राइड है, पर यहाँ पे जो बात हो रही है वो है भारत की पहली हॉट एयर बलून सफारी की। तो इसमें पर्यटक जो बाघ वगैरह हो गए, इंडियन स्टॉल्थ बेयर हो गए, जो तेंदुए हो गए, उनको ऊंचाई से देख पाएंगे। मध्य प्रदेश की कैपिटल भोपाल है, मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान, आनंदीबेन पटेल यहाँ की गवर्नर हैं। फिर है भारतीय सॉफ्ट बॉल महासंघ की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी? तो आंसर होगा नीतल नारंग। तो अभी नीतल नारंग ये soft ball federation of India की पहली महिला अध्यक्ष बनी है और ये राणा गुरमीत सिंह का स्थान लेंगी, जिन्हें लाइफ टाइम अध्यक्ष के रूप में चुना गया था। सॉफ्ट बॉल ये लगभग बेसबॉल की तरह ये गेम होता है, आ, बस इसमें जो बॉल होती है ना वो थोड़ी बड़ी और नरम होती है। बाकी संगीता श्रीवास्तव इलाहाबाद विश्वविद्यालय की पहली महिला कुलपति वाइस चांसलर बनी। Annika Sorenstam world golf federation की नई अध्यक्ष बनी, स्वीडन से हैं ये। और जेना वॉल्ड्रिज ये इंग्लैंड से हैं और वर्ल्ड स्क्वैश फेडरेशन की नई अध्यक्ष ये बनी थी। फिर साल 2028 तक दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था ये कौन सा देश बन जाएगा? तो आंसर होगा चाइना। तो अभी centre of economic and business research की रिपोर्ट के अनुसार 2028 तक जो चाइना की अर्थव्यवस्था है वो अमेरिका को पछाड़कर दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगी। जबकि भारत की बात करें तो 2025 तक भारत ब्रिटेन को पछाड़कर पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा और 2030 तक जर्मनी और जापान को पछाड़कर दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा भारत। तो ये आप ध्यान रखना।
फिर हाल ही में भारतीय सशस्त्र बल चिकित्सा सेवा का अगला महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा रजत दत्ता को। तो अभी केंद्र सरकार ने Indian armed force medical services के डायरेक्टर जनरल के रूप में रजत दत्ता को नियुक्त किया है। और ये जो आर्म्ड फोर्स मेडिकल सर्विसेज के डायरेक्टर जनरल होते हैं ना, ये तीनों सेवाओं में सबसे वरिष्ठ चिकित्सा अधिकारी होते हैं जो फोर्स के सभी अस्पतालों की देखभाल करते हैं। बाकी राजीव जलोटा अभी मुंबई पोर्ट ट्रस्ट के ये चेयरमैन बने। ज्ञानेंद्र निगोंगबाम की बात करेंगे, हॉकी इंडिया के नए प्रेसिडेंट बने। वह कौन सा देश 2021 में global media and film city की मेजबानी करेगा? तो आंसर होगा भारत। अच्छा, 2021 में आ, कुछ और पॉइंट मैं आपको याद दिलाता हूँ। याद रखना, यूनेस्को जो है वो 2021 से ही रचनात्मक अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में शेख मुजीबुर रहमान के नाम पर एक अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार शुरू करेगा। और यूनेस्को ने ही 2021 को सतत विकास के लिए रचनात्मक अर्थव्यवस्था का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया। इंग्लिश में बोलेंगे तो international year of creative economy. फिर है किस राज्य के स्कूली पाठ्यक्रम में सिख गुरुओं के इतिहास को शामिल किया जाएगा? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश। तो अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने ये घोषणा की है कि सिख गुरुओं के इतिहास को राज्य के स्कूल पाठ्यक्रम में शामिल किया जाएगा। साथ ही सरकार ने ये भी घोषणा की है कि हर साल अब 27 दिसंबर को राज्य भर के सभी स्कूलों में साहिबजादा दिवस के रूप में भी मनाया जाएगा। एक्चुअली में ये दिन सिख गुरु गोविंद सिंह के चार साहिबजादा और उनकी मां के बलिदान को चिन्हित करने के लिए मनाया जाएगा। आपको बता दूं केवल जानकारी के हिसाब से कि अजीत सिंह, जुझार सिंह, जोरावर सिंह और फतेह सिंह ये गुरु गोविंद सिंह जी के पुत्र थे। उन्हें चार साहिबजादा के रूप में जाना जाता है। और सिख धर्म की बात हुई है तो देखो, सिख धर्म में वैसे तो दस गुरु हैं, तो पहले पहले गुरु का नाम आप याद रख लो, श्री गुरु नानक देव जी है, वही सिख धर्म के संस्थापक कहे जाते हैं। और सबसे आखिरी गुरु यानी कि दसवें गुरु कौन है? गुरु गोविंद सिंह सिंह। कम से कम ये तो याद रखो। फिर अभी भारत और किस देश के बीच में दक्षिण चीन सागर में संयुक्त सैन्य अभ्यास पैसेक्स आयोजित हुआ? तो आंसर होगा वियतनाम। और इस अभ्यास का उद्देश्य है दोनों देशों की नौसेनाओं के बीच रिश्तों को और ज्यादा मजबूत करना और सैन्य शक्ति का प्रदर्शन करना, ताकि किसी भी हमले और युद्ध जैसी स्थिति से निपटा जा सके। और मैं आपको बता दूं कि भारतीय नौसेना नियमित रूप से मैत्रीपूर्ण विदेशी नौसेनाओं के साथ ये पैसेज नाम का एक्सरसाइज करती है, क्योंकि इससे पहले आपको याद होगा जुलाई की बात है, अमेरिका के साथ हमने ये पैसेज एक्सरसाइज किया था, फिर सितंबर में ऑस्ट्रेलिया के साथ किया था, और अभी December में ही रशिया के साथ भी किया था, और December में ही वियतनाम के साथ भी हम ये पैसेज एक्सरसाइज कर चुके हैं। वियतनाम की यहाँ पे कैपिटल हनोई है, करेंसी है वियतनामी डोंग।
फिर जम्मू कश्मीर की पहली महिला बस ड्राइवर कौन बन गई? तो आंसर होगा पूजा देवी। तो जम्मू कश्मीर के कठुआ जिले की हैं ये पूजा देवी, जो अब जम्मू कश्मीर की पहली महिला बस ड्राइवर बन गई हैं। और इसी तरह से आपको याद होगा, अभी तमिलनाडु में देश की पहली महिला एंबुलेंस ड्राइवर बनी थी। कौन? एम वीर लक्ष्मी। बाकी गीतांजलि राव, ये भारतीय अमेरिकी गीतांजलि राव हैं, जिनको टाइम मैगजीन की पहली किड ऑफ द ईयर चुना गया था। और बाला देवी यूरोपीय लीग में गोल करने वाली पहली भारतीय महिला फुटबॉलर बनी थी ये। फिर है रोमानिया के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो आंसर होगा फ्लोरेन सिटू। तो अभी फ्लोरेन सिटू ये रोमानिया के नए प्रधानमंत्री बने हैं। बाकी अल्सेन ओट्टारा आइवरी कोस्ट के नए प्रेसिडेंट बने ये, और जॉन मुगुफुली ये तंजानिया के नए प्रेसिडेंट बने थे। बाकी मेया सेंडू ये माल्डोविया की पहली महिला राष्ट्रपति बनी। देखो रोमानिया की कैपिटल बुखारेस्ट है, करेंसी है रोमानियन ल्यू और प्रेसिडेंट है क्लाउस आयोनिस। बाकी रोमानिया में भारतीय एम्बेसडर कौन है? श्री राहुल श्रीवास्तव है। फिर है हाल ही में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस सुधारों को पूरा करने वाला छठा राज्य कौन सा बना? तो आंसर होगा Rajasthan. तो अभी फाइनेंस मिनिस्ट्री के डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर यानी कि व्यय विभाग द्वारा जारी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस सुधारों को पूरा करने वाला छठा राज्य बन गया है Rajasthan. अच्छा, अगर Rajasthan छठा राज्य बना तो पहले पांच कौन से हैं? आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु और तेलंगाना। तो अब इन छह राज्यों को 19,459 करोड़ रुपए के अतिरिक्त उधार की अनुमति दी गई है। अच्छा, आपको याद होगा सितंबर के महीने में जो ease of doing business ranking 2019 आई थी, उसमें आंध्र प्रदेश टॉप पे रहा था, लास्ट में था त्रिपुरा। तो इस रैंकिंग से ये पता चलता है कि किसी देश या क्षेत्र में व्यापार के लिए माहौल कितना अनुकूल है। फिर है 2022 से आईपीएल में कितनी नई टीमों को शामिल किया जाएगा? तो आंसर होगा दो को। तो अभी बीसीसीआई ने बताया कि 2022 के आईपीएल में आठ की जगह 10 टीमें खेलेंगी। और ये पहली बार नहीं होगा कि आईपीएल में जब 10 टीमें खेलेंगी, इससे पहले भी 2011 में आईपीएल में 10 टीमें खेल चुकी हैं। और इस साल का जो मतलब 2000 पिछले साल का 2020 का जो आईपीएल हुआ था वो उसका तेरहवां एडिशन था, यूनाइटेड अरब अमीरात में हुआ था, जिसका स्पॉन्सर था ड्रीम इलेवन और विनर टीम थी मुंबई इंडियन। कुछ और पॉइंट बताऊं आपको तो आपको दो नाम तो याद रखने हैं। एक तो के एल राहुल का, उन्हें मिली थी ऑरेंज केप, मतलब मैक्सिमम रन बनाने वाले को मिलती है, और एक पर्पल कैप भी मिलती है मैक्सिमम विकेट लेने वाले को, वो मिली थी कासिको रबाडा को, वो साउथ अफ्रीका से हैं। बढ़ते हैं आगे। फिर अभी हाल ही में एकलव्य पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा नमिता टोप्पो को। अच्छा, नमिता टोप्पो इनका संबंध किस खेल से है अगर आपसे ऐसे पूछा जाएगा एग्जाम में तो हॉकी से आंसर कर देना। तो अभी भारतीय महिला हॉकी टीम की खिलाड़ी हैं ये नमिता टोप्पो, जिनको खेल के प्रति उनके योगदान के लिए प्रतिष्ठित एकलव्य पुरस्कार से नवाजा गया। बाकी और नाम भी मैं आपको बताऊंगा। पॉल जाचेरिया मलयालम लेखक हैं ये, और केरल सरकार के सर्वोच्च साहित्यिक सम्मान एजुत्तचन पुरस्कार के लिए इनको चुना गया था। बाकी सादत रहमान बांग्लादेश से हैं ये सादत रहमान, जिन्हें इंटरनेशनल चिल्ड्रंस पीस प्राइज 2020 से सम्मानित किया गया। और संजय सिंह आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद हैं ये संजय सिंह, जिनको 2020 के महात्मा गांधी पुरस्कार के लिए चुना गया था। फिर हाल ही में किस राज्य ने डिजिटल इंडिया अवार्ड जीता है? तो आंसर होगा बिहार ने। तो 2020 के डिजिटल इंडिया अवार्ड से इस बार बिहार को सम्मानित किया गया। अभी 30 दिसंबर को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने इस अवार्ड से सम्मानित किया। और ये जो सम्मान है ये कोरोना काल में सरकार के द्वारा बिहार के लोगों को समय से राहत पहुंचाने के लिए दिया गया। बिहार की कैपिटल क्या है? पटना है। नीतीश कुमार अभी फिर से यहाँ पे मुख्यमंत्री बने और दो डेप्यूटी सीएम भी यहाँ पे बने, एक तो रेणु देवी और एक तारकिशोर प्रसाद। फिर है अभी हाल ही में मिस ट्रांस क्वीन इंडिया 2020 का खिताब किसने जीता? तो आंसर होगा शाइन सोनी ने। दरअसल शाइन सोनी की बात करें तो इनका जन्म एक लड़की के रूप में हुआ था, लेकिन बाद में आ, लेकिन बाद में इन्होंने अपना फिजिकल ट्रांसफॉर्मेशन करवाया और ये लड़की बन गई और अभी इन्होंने मिस ट्रांस क्वीन इंडिया 2020 का खिताब जीत लिया। बाकी मारा गोमेज फुटबॉल खेलने वाली पहली महिला ट्रांसजेंडर बनी, ये अर्जेंटीना से हैं। और जोईता मंडल देश की पहली ट्रांसजेंडर जज है, ये पश्चिम बंगाल से हैं। आयशा मुगल का नाम भी आपने सुना होगा काफी बार। संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन में अपने प्रतिनिधि के रूप में आयशा मुगल को शामिल करने वाला दुनिया का पहला देश बना था पाकिस्तान, तब आपने इनका नाम सुना होगा। फिर हाल ही में ICC spirit of the cricket award of the decade का खिताब किसने जीता? तो आंसर होगा महेंद्र सिंह धोनी ने। तो अभी महेंद्र सिंह धोनी ने 2011 के नॉटिंघम टेस्ट में अजीब तरीके से रन आउट होने के बाद इंग्लैंड के बल्लेबाज इयान बेल को वापस बुलाने के अपने निर्णय के लिए ICC spirit of the cricket award जीता है। तो एक तो इनका नाम याद रखना, बाकी और भी नाम मैं आपको बताऊंगा, रुको रुको। अभी विराट कोहली को Sir Garfield Sobers male cricketer of the decade और one day player of the decade award से नवाजा गया। डेकेड की बात हो रही है मतलब दशक, 2011 से लेकर 2020 तक के लिए। बाकी स्टीव स्मिथ ये ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर हैं, इन्हें test player of the decade चुना गया। अफगानिस्तान के राशिद खान को T twenty player of the decade चुना गया। साथ ही मैं आपको बता दूं कि महिलाओं में ऑस्ट्रेलिया की जो एलिसा पेरी है उन्हें Rachael Heyhoe Flint female cricketer of the decade चुना गया। इसके अलावा उन्हें वुमेन्स वनडे प्लेयर और T twenty player of the decade भी चुना गया। तो ये सारे इंपॉर्टेंट नाम रहेंगे, इनको याद रखना। और महेंद्र सिंह धोनी से अभी एक और क्वेश्चन मैं आपको आगे बताऊंगा।
तो ये है वो क्वेश्चन, क्योंकि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है इसलिए मैंने अलग से इसको कराया कि दशक के यानी कि डेकेड के आईसीसी ओडीआई टीम के लिए किस खिलाड़ी को कप्तान के रूप में नामित किया गया, तो आंसर होगा महेंद्र सिंह धोनी को। तो अभी महेंद्र सिंह धोनी को आईसीसी की दशक की एक दिवसीय और टी ट्वेंटी इंटरनेशनल टीमों का कप्तान घोषित किया गया है, जबकि विराट कोहली को टेस्ट टीम का कप्तान चुना गया। ये भी आप ध्यान रखो। वैसे आप जानते ही हो महेंद्र सिंह धोनी अभी जो आईपीएल हुए थे उसमें 200 आईपीएल खेलने वाले पहले खिलाड़ी भी बने थे। वैसे तो इस साल इन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास ले लिया, इनके साथ सुरेश रैना ने भी संन्यास लिया था, वो भी आपको याद होगा। फिर अभी हाल ही में किस देश ने चंद्रमा पर पहला परमाणु रिएक्टर स्थापित करने की योजना बनाई है, तो आंसर होगा अमेरिका ने। तो अभी अमेरिका ने 2026 तक चंद्रमा पर पहला न्यूक्लियर रिएक्टर स्थापित करने की योजना बनाई है। तो अमेरिकी ऊर्जा विभाग नासा के सहयोग से 2021 की शुरुआत में इसके डिजाइन का प्रस्ताव रखेगा। देखो अमेरिका की कैपिटल तो वॉशिंगटन डीसी है, जहाँ पे आपको नासा का हेडक्वार्टर मिलेगा, वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर भी आपको यहीं पे मिलेगा। और अभी फोर्टी सिक्स्थ नंबर के प्रेसिडेंट कौन चुने गए? जो बिडेन और कमला हैरिस, जो कि यहाँ की पहली महिला उपराष्ट्रपति बनी। वैसे आपको याद होगा अभी टाइम मैगजीन के द्वारा इन दोनों को, एक तो जो बिडेन और कमला हैरिस, इन दोनों को Time person of the year के रूप में चुना गया था। जबकि अभी फोर्ब्स की जो सौ ताकतवर महिलाओं की सूची आई थी उसमें कमला हैरिस तीसरे स्थान पे थी। फिर पहले पे कौन थी? पहले पे थी जर्मन चांसलर एंजेला मर्केल। फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोवी किसान रेल को हरी झंडी दिखाई। ये कहां से कहां चलेगी? ये चलेगी महाराष्ट्र के संगोला से पश्चिम बंगाल के शालीमार तक। और ये सोवी किसान रेल है तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट प्रश्न रहेगा भैया। एक तो ये याद रखो आप सोवी, और जो पहली थी वो भी आपको याद होना चाहिए। तो जो पहली किसान रेल थी वो अगस्त के महीने में शुरू हुई थी महाराष्ट्र के देवलाली से बिहार के दानापुर तक। अच्छा चलो ये बताओ कि दक्षिण भारत की पहली और देश की दूसरी किसान रेल ये कहां से कहां चली थी, ये कहां से कहां शुरू हुई थी? ये आंध्र प्रदेश के अनंतपुर रेलवे स्टेशन के दिल्ली के आदर्श नगर रेलवे स्टेशन तक चली। तो ये भी ध्यान रखो आप। फिर अभी हाल ही में किस देश की नौसेना बलों ने भारतीय नौसेना की पनडुब्बी आईएनएस सिंधुवीर को अपने बेड़े में शामिल किया? तो आंसर होगा म्यांमार ने। अच्छा वैसे तो ये पॉइंट मैं आपको पहले भी बता चुका हूं और आप सबको पता भी होगा, तो इसका नाम याद रख लो। एक तो आईएनएस सिंधुवीर और किसको दिया? म्यांमार को। यहाँ पे देखो एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका ये बन सकता है कि म्यांमार को तो हमने दे दिया आईएनएस सिंधुवीर को, लेकिन उन लोगों ने इसका नाम बदल दिया और नाम बदल के क्या रख लिया? यूएमएस मिनिये थिंकथू। तो ये आप ध्यान रख लो। और इस तरीके से ये म्यांमार नौसेना की पहली पनडुब्बी बन गई। म्यांमार की कैपिटल नेपिटो है, करेंसी कियात है, प्रेसिडेंट है विन मिंट और यहाँ की स्टेट काउंसलर है आंग सान सू की। अच्छा म्यांमार की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? हक्काबो रजी।
फिर है हाल ही में धार्मिक स्वतंत्रता विधेयक 2020 को किस राज्य के मंत्रिमंडल ने मंजूरी दे दी है? तो आंसर होगा मध्य प्रदेश। तो अब इस विधेयक के कानून बनने पर कोई भी व्यक्ति शादी के नाम पर धर्म परिवर्तन नहीं कर सकेगा और वह अगर ऐसा करता है तो उसे एक से पांच साल तक की कैद और कम से कम पच्चीस हजार रुपए तक का जुर्माना देना होगा। और इस विधेयक के पारित होते ही धार्मिक स्वतंत्रता कानून 1968 जो है वो समाप्त हो जाएगा, ये भी ध्यान रखो। और मैं आपको बता दूं, इससे पहले उत्तर प्रदेश कैबिनेट ने भी इसी तरह का अध्यादेश पारित किया था और अब उत्तर प्रदेश के बाद ऐसा करने वाला मध्य प्रदेश दूसरा राज्य बन गया। फिर है सूत्र निवेदनाची सूत्र एक अनुभव नाम की बुक को किसने लिखा? तो आंसर होगा डॉक्टर रूपाचारी ने। तो डॉक्टर रूपाचारी ने इस बुक को लिखा है और अभी इस बुक को हमारे केंद्र आयुष मंत्री और रक्षा राज्य मंत्री श्रीपद येसो नायक ने लॉन्च किया। बाकी जयराम रमेश, अभी पीछे पड़ा इनका नाम, the light of Asia the poem that defined the Buddha नाम की बुक को लिखा। Doctor Sivathanu Pillai forty years with Abdul Kalam untold stories नाम की बुक को लिखा और doctor Pradeep Srivastava bye bye corona नाम की बुक को लिखा। अच्छा देखो, बुक्स की बात चल रही है तो एक पॉइंट मैं आपको याद दिला दूं कि 2020 में जितनी भी बुक्स हमने पढ़ी है उनमें से जो सेलेक्टेड और जो इंपॉर्टेंट बुक्स हैं उन सभी बुक्स को मैं आपको रिवाइज करवा रहा हूँ। सारी एक साथ नहीं, सारी एक साथ करेंगे तो होच-पोच हो जाएगा, सब सब गुड़ गोबर हो जाएगा। तो धीरे धीरे दो तीन बार में सारी बुक्स को, सारी इंपॉर्टेंट बुक्स को हम रिवाइज कर लेंगे। तो उनके मैंने ऑडियोज बना दिए, एक का तो बन गया, अगर वो आपने नहीं सुना तो सुन लीजिएगा। टॉप ट्वेंटी इंपॉर्टेंट बुक्स नाम से उसका वो ऑडियो आपको मिल जाएगा अपनी खबरी एप्लीकेशन में, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, वहां जाकर के अगर नहीं सुना तो वो सुन लीजिएगा। क्योंकि पढ़ तो आपने सारी बुक्स रखी है daily current affairs में, लेकिन उनका रिवीजन अब करना आपके लिए ज्यादा महत्वपूर्ण है। रिवीजन नहीं करोगे तो चीजें याद नहीं रहेंगी, इसीलिए एक साथ जो इंपॉर्टेंट बुक्स होंगी उनका मैं ऑडियो तैयार कर रहा हूं आपके लिए, तो वो सुन लेना भैया। अभी हम बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में फास्टैग जारी करने के लिए गूगल पे के साथ समझौता करने वाला पहला बैंक कौन सा बन गया? तो आंसर होगा आईसीआईसीआई बैंक। तो अभी गूगल पे और आईसीआईसीआई बैंक ने अपने यूजर्स को फ्री में फास्टैग प्रदान करने के लिए आपस में समझौता किया है और इस तरह से फास्टैग जारी करने के लिए गूगल पे के साथ समझौता करने वाला पहला बैंक बन गया ये आईसीआईसीआई। तो अब यूजर्स को फास्टैग खरीदने के लिए किसी भी मर्चेंट या टोल नाके पर, टोल लोकेशन पर जाने की जरूरत नहीं होगी। और वैसे भी अब तो आपको पता ही है, एक जनवरी 2021 से फास्टैग आपका मैंडेटरी हो गया है सभी गाड़ियों के लिए। आईसीआईसीआई बैंक मुंबई में हेडक्वार्टर, एमडी सीईओ संदीप बख्शी और हम है ना ख्याल आपका इसकी टैगलाइन है। फिर है भारत का पहला पॉलिनेटर पार्क यानी कि परागणकर्ता पार्क ये किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो आंसर होगा उत्तराखंड में। तो अभी देश का पहला परागणकर्ता पार्क यानी कि पॉलिनेटर पार्क ये नैनीताल जिले के हल्द्वानी में स्थापित किया जाएगा और इसमें लगभग 50 अलग अलग परागणकर्ता प्रजातियां होंगी, जिसमें तितलियां, मधुमक्खियां, और भी पक्षियों की अलग अलग प्रजातियां शामिल है। और इस पार्क को स्थापित करने का उद्देश्य क्या है? विभिन्न परागण प्रजातियों का संरक्षण करना और परागण के महत्व के बारे में जनता के बीच जागरूकता पैदा करना। अच्छा, परागणकर्ता यानी कि पॉलिनेटर, तो ये वो एनिमल होते हैं जो एक फ्लावर के पॉलन को दूसरे फ्लावर के फीमेल स्टिग्मा तक लेकर के जाते हैं, यानी कि आप कह सकते हो सिंपल भाषा में फ्लावर्स के बीच में क्रॉस कराने का ये काम करते हैं। फिर है making of a Hindu patriot background of Gandhi ji Hind Swaraj नाम की बुक को किसने लिखा? तो आंसर होगा एम डी श्रीनिवास और जे के बजाज ने। तो अभी महात्मा गांधी जी के ऊपर एक बुक लिखी है जिसका नाम है making of a Hindu patriot background of Gandhi ji Hind Swaraj, और इसको लिखा है इन दोनों ने, एम डी श्रीनिवास और जे के बजाज ने। फिर अभी डीआरडीओ के द्वारा scientist of the year award से किसे सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा हेमंत कुमार को। तो अभी वरिष्ठ वैज्ञानिक हेमंत कुमार को ल्यूकोडर्मा के इलाज के लिए उन्होंने जो लोकप्रिय दवा ल्यूकोसिन बनाई है और इसके साथ ही कई तरह की जड़ी बूटी दवाओं को विकसित करने में किए गए उनके योगदान के लिए डीआरडीओ ने उन्हें scientist of the year award से सम्मानित किया। बाकी नमिता टोप्पो एकलव्य पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया, ये हॉकी प्लेयर है। पंडित सतीश व्यास 2020 के तानसेन सम्मान से सम्मानित किया गया और Ranjit Singh Disale global teacher prize जीतने वाले पहले भारतीय बने। और डीआरडीओ के अध्यक्ष हैं जी सतीश रेड्डी, जिनका कार्यकाल दो साल के लिए बढ़ाया गया है। फिर है अभी इंडियन मेट्रोलॉजिकल ने किस स्थान पर देश का सबसे ऊंचा मौसम विज्ञान केंद्र खोला है? तो आंसर होगा लेह लद्दाख में। तो हमारे जो केंद्रीय मंत्री हैं हर्षवर्धन जी, उन्होंने लेह में समुद्र तल से करीब 3500 मीटर की ऊंचाई पर स्थित भारत मौसम विज्ञान विभाग के मौसम विज्ञान केंद्र का उद्घाटन किया। तो ये भारत में इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट का सबसे ऊंचाई पर स्थित केंद्र होगा। अच्छा देखो, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट का जो डायरेक्टर जनरल है वो कौन है? मृत्युंजय महापात्रा, जिन्हें साइक्लोन मैन ऑफ इंडिया भी कहते हैं। फिर अभी किसे doctor Narendra Dabholkar memorial award से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा के वीरमणि को। तो इस साल का doctor Narendra Dabholkar memorial award से के वीरमणि को सम्मानित किया गया है। तो यह अवार्ड महाराष्ट्र के प्रसिद्ध तर्कवादी दाभोलकर की स्मृति में शुरू किया गया था और ये जो वीरमणि है इन्होंने अपना पूरा जीवन तर्कवाद का प्रचार करने में समर्पित कर दिया और समाज में सामाजिक न्याय के लिए काम किया और उसी के लिए उन्हें इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। बाकी Vidyut Mohan young champion of the earth award से सम्मानित किया गया। Ratan Tata ASSOCHAM enterprise of the century award 2020 मिला इनको। और Aishwarya Sridhar wild life photographer of the year का पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी थी।
फिर अभी किस बैंक ने डिजिटल लेंडिंग प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया? तो आंसर होगा बैंक ऑफ बड़ौदा ने। तो अभी बैंक ऑफ बड़ौदा ने रिटेल लोन चाहने वालों को उनकी जगह और पसंद के समय पर पेपरलेस प्रक्रिया के माध्यम से डिजिटल रूप से ऋण प्राप्त करने में सक्षम बनाने के लिए ये डिजिटल लेंडिंग प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया। किसने? बैंक ऑफ बड़ौदा ने। अभी आपको याद होगा आईसीआईसीआई बैंक न्यूज में था क्योंकि फास्टैग जारी करने के लिए गूगल पे के साथ समझौता करने वाला पहला बैंक बना ये। और central bank of India NPCI के साथ मिलकर रुपे सेलेक्ट नाम से डेबिट कार्ड को लॉन्च किया इन्होंने। बैंक ऑफ बड़ौदा का हेडक्वार्टर बड़ोदरा गुजरात में है। फिर है बीएसएफ के इंस्पेक्टर जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा सुनील कुमार को। बीएसएफ जो है ये पाकिस्तान और बांग्लादेश बॉर्डर पर हमारी रक्षा करती है। इसके जो डायरेक्टर जनरल हैं वो राकेश अस्थाना है। बाकी हेमंत कुमार डीआरडीओ ने scientist of the year award से सम्मानित किया था। पूजा देवी ये जम्मू कश्मीर की पहली महिला बस ड्राइवर बनी है और बाला देवी यूरोपियन लीग में गोल करने वाली पहली भारतीय महिला फुटबॉलर बनी है ये। फिर है हाल ही में जारी elements of quantitative genetics a conceptual approach नाम की बुक को किसने लिखा? डॉक्टर स्तुति शर्मा ने। तो अभी मध्य प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान, उन्होंने इस बुक को रिलीज किया है और इस बुक को जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय जबलपुर मध्य प्रदेश की प्रोफेसर डॉक्टर स्तुति शर्मा ने लिखा है और मनोरंजन बिस्वाल इस बुक के को राइटर हैं। बाकी doctor Pradeep Srivastava bye bye corona नाम की बुक को लिखा। Doctor Sivathanu Pillai 40 years with Abdul Kalam untold stories नाम की बुक को लिखा और डॉक्टर रूपाचारी सूत्र निवेदन नाची सूत्र एक अनुभव नाम की बुक को लिखा। फिर है किसे ग्लोबल अलायंस ने गावी बोर्ड में सदस्य के रूप में नामित किया? तो आंसर होगा डॉक्टर हर्षवर्धन। तो हमारे केंद्रीय स्वास्थ्य व परिवार कल्याण मंत्री हैं ये डॉक्टर हर्षवर्धन। इनको टीकों और टीकाकरण के लिए बनाए गए अंतर्राष्ट्रीय संगठन गावी, गावी मतलब global alliance for vaccine and immunisation के बोर्ड का सदस्य नामित किया गया है। तो इस बोर्ड में 2021 से 2023 तक भारत का ये प्रतिनिधित्व करेंगे। इसी तरह से आपको याद होगा डब्ल्यू एच ओ एग्जीक्यूटिव बोर्ड के चेयरमैन बने थे डॉक्टर हर्षवर्धन एक साल के लिए। फिर अभी सॉलिड प्रोपल्शन रॉकेट स्टेज का सफलतापूर्वक परीक्षण करने वाला भारत की पहली निजी कंपनी कौन सी बन गई? तो आंसर होगा स्काईरूट एरोस्पेस। तो हैदराबाद में स्थित है ये स्काईरूट एरोस्पेस और इसने अभी एक सॉलिड प्रोपल्शन रॉकेट स्टेज जिसका नाम है कलाम 5 उसका सफल परीक्षण किया है। तो ये भारत की पहली प्राइवेट कंपनी है जिसने सॉलिड प्रपल्शन रॉकेट स्टेज का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। इसका हेडक्वार्टर हमने बताया हैदराबाद में है।
फिर है निमोनिया के खिलाफ भारत का पहला स्वदेशी टीका लॉन्च किया गया, उसका नाम बताइए। उसका नाम है न्यूमोसिल। तो एक्चुअली में अभी हमारे जो केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हैं डॉक्टर हर्षवर्धन, इन्होंने निमोनिया से लड़ने के लिए भारत में विकसित पहली वैक्सीन लॉन्च की है। तो भारत के पहले न्यूमोकोकिल कंजुकेट वैक्सीन को न्यूमोसिल नाम दिया गया और इस टीके का निर्माण पुणे स्थित सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने Bill and Melinda Gates Foundation के साथ मिलकर किया है। नाम क्या है? न्यूमोसिल इसका नाम है। तो ये भारत का पहला स्वदेशी टीका है, इसका नाम याद रखना, निमोनिया के खिलाफ। फिर अभी किसे player of the century award 2020 से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा क्रिस्टियानो रोनाल्डो को। तो पुर्तगाल के फुटबॉल प्लेयर हैं ये क्रिस्टियानो रोनाल्डो, जिन्हें ग्लोबल सॉकर अवार्ड में सदी का सर्वश्रेष्ठ फुटबॉल खिलाड़ी चुना गया है। हालांकि यह अवार्ड है जो साल 2001 से 2020 के प्रदर्शन के आधार पर दिया गया है और क्रिस्टियानो रोनाल्डो पुर्तगाल के खिलाड़ी हैं, याद रखना। और अभी इन्हें गोल्डन फुट अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। इनसे रिलेटेड एक और क्वेश्चन बनता है जो मैं आपको आगे बताऊंगा। फिर किस राज्य सरकार ने शादी अनुदान योजना शुरू की? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश ने। तो गरीब परिवार की बेटियों की शादी में पैसों को लेकर कोई दिक्कत ना आए, इसी के लिए अभी उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने एक योजना शुरू की है जिसका नाम है शादी अनुदान योजना। तो इस योजना के तहत बेटियों को शादी के लिए आर्थिक मदद दी जाती है और कितने की, यानी कि इक्यावन हजार रुपए की मदद दी जाएगी। उत्तर प्रदेश की कैपिटल लखनऊ है। योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री हो गए और आनंदीबेन पटेल यहाँ की गवर्नर है।